दीपक में माता के साक्षात दर्शन कीजिए। हमारे पास एक प्रश्न बहुत आ रहा है कि हमारे दीपक पर अलग अलग आकृतियाँ बनती हैं, फिर भी जीवन में हमारे बहुत ज़्यादा शत्रु हैं, काम नहीं बनते और कोई हम पर कोई कभी क्रिया करवा देता है, कभी हमारे काम रुक जाते हैं। तो महीने में एक अष्टमी आती है जिसको हम कह सकते हैं दुर्गाष्टमी कह सकते हैं। आप उस दिन आपने 108 लौंग लेनी है, हवन करना है और जो भी आपका शत्रु है उसका नाम लेना है पहले, और माता से ये प्रार्थना करनी है कि उस शत्रु की जो आपके प्रति शत्रुता है वो ख़त्म हो जाए। और 108 आहुति डालनी है नरवाण मंत्र से। आपने ये हवन जब करना है उस टाइम कोई आपसे बात नहीं करेगा। इस हवन को आप चाहे कमरे को बंद करके करें। इस हवन में सबसे ज़्यादा सावधानी यही है कि इस हवन में आप बीच में नहीं उठ सकते हो, किसी से बात नहीं कर सकते हो। तो इस हवन को आप करें। इस हवन को आप शाम को भी कर सकते हैं, रात को भी कर सकते हैं, दिन में भी कर सकते हैं। ये शत्रु संहारण मंत्र होता है। इसमें आपको 108 लौंग लेनी है, नरवाण मंत्र बोलना है और एक एक आहुति डालनी है और माता रानी से प्रार्थना करती है कि आपके सारे शत्रुओं का वो नाश करे, उनकी बुद्धि का नाश करे और वो आपके प्रति मित्रता भाव रखे और जो आपके कामों को वो बिगाड़ रहे हैं वो काम बिगड़ना बंद हो जाए। इसमें आपने एक दीपक जलाना है, तो इसमें तेल का दीपक जलेगा। नीचे आप जो आसन देंगे दीपक को वो आपकी इच्छा है, चावल का दें, चावल टूटा नहीं होना चाहिए, गेहूं का भी दे सकते हैं और फूल भी का आसन दे सकते हैं। माता की स्थापना करके ये हवन करना है। इसमें जो लौंग आप यूज़ करोगे उन पर सभी पर फूल होना चाहिए। एक मंत्र पढ़कर एक जो लौंग है उसकी आहुति जाएगी और आप देखो इसका बहुत चमत्कारी प्रभाव होता है। आपके जीवन में शत्रुओं का नाश होना शुरू हो जाता है। इस हवन को हर तीसरे महीने करते रहें, आपके जीवन में इतना बदलाव आ जाएगा कि आपको सभी एक मित्रता भाव रखना शुरू कर देंगे। बोलो जय माता रानी की, जय माता रानी।